आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं एक ऐसी जगह है। जहाँ छेह महीने दिन रहता है और छेह महीने रात रहती है। वैसे तो पूरी दुनिया में चार मौसम होते हैं और हर रोज सूरज निकलता है, रात होती है, फिर दिन होता है। इन ही चार मौसमों और दिन रात के मुताबिक सभी का जीवन गूमता रहता है। लेकिन अंटार्कटिका एक ऐसी जगह है जहां सिर्फ दो ही मौसम होते हैं। सर्दी और गर्मी। इसके साथ ही यहां पर 24 घंटे में दिन और रात में कोई तबदीली नहीं आती है। बलकि यहां पर साल के 6 महीने अंधेरे में डूबे रहते हैं और बाकी 6 महीने उजाला यानी दिन रहता है। अंटार्कटिका में सर्दियों के मौसम में अंधेरा रहता है और पूरी गर्मियों में उजाला रहता है। जैसा कि आप सब जानते ही होंगे कि पृत्वी अपनी धुरी पर टेड़ी होकर घूमती है। यही वजह है कि अंटार्केटिका में आधे साल अंधेरा और आधे साल उजाला रहता है, जबकि पृत्वी के बाकी हिस्सों में ऐसा नहीं होता है। जब अन्टार्केटिका में सूर्यास्थ हो जाता है उसके बाद वहाँ न कोई जा सकता है और ना ही वहाँ से कोई बाहर आ सकता है। इस पूरे वक्त में वहां रहने वाले लोगों को और Concordia Research Station के वैग्यानिकों को उनके पास मौजूद खाने पीने के सामान से ही काम चलाना पड़ता है, क्योंकि यहां बहुत ही मुश्किल हालात होते हैं, सर्दियां बढ़ने की वजह से वहां का temperature 80 degree तक चला जाता है, इतनी ज्यादा सर्दी की वजह से वहां के लोगों के दिमाग में ong season की कमी होने लगती है, जिसे chronic hypropia कहा जाता है, लेकिन ये वक्त वहां रहने वाले वैग्यानिकों के लिए बहुत एहम होता है, क्योंकि इसी वक्त में सबसे ज्यादा research होता है, इन 6 महीनों से वैग्यानिक व तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, next वीडियो में